2020 में हमारे सामने बहुत सारे आईपीओ आए और सच बोला जाए तो किसी ने अगर स्मार्टली प्ले किया हो तो सबने यहां पे पैसे कमाए हैं अच्छे खासे। दिसंबर 2023 का एंड तो बहुत अमेजिंग हुआ था because IPO की बाढ़ आ चुकी थी। ऑल्दो हमारे सामने Instagram पे मीम्स भी बहुत बने कि अलॉटमेंट नहीं मिलता, पर अगर किसी ने सोच समझ के स्मार्टली प्ले किया हो अपने पैसों के साथ तो आईपीओ में अच्छा पैसा कमाया होगा। उसी तरीके से 2024 में भी आईपीओस काफी सारे एक्सपेक्टेड है और अगर हम जनवरी की बात करें तो पहला ही आईपीओ इतना इंटरेस्टिंग है कि आपको स्टडी करके बहुत मजा आएगा। ये एक ऐसा आईपीओ है जिसमें grey market premium as per sources चल रहा है 30% से ऊपर का, मतलब एक अच्छी लिस्टिंग इनकी एक्सपेक्टेशंस बन रही है। पर एट the same time अगर आप वैल्यूएशन को देखोगे तो यहां पे पी रेशियो निकल के आ रहा है 430 का, जो इसके जितने भी पीयर्स है उन सभी से बहुत ज्यादा है। तो एक्चुअली इस आईपीओ में ऐसी क्या बात है, डिटेल में डिस्कस करते हैं आज के इस वीडियो की स्टार्टिंग में। अगर मैं कंपनी की बात करूं तो कंपनी का नाम है jyoti cnc automation limited. ये मैन्युफैक्चर और सप्लाई करती है सीएनसी मशीन में और इनका सारा का सारा काम मैन्युफैक्चरिंग का होता है इंडिया में ही। अगर हम इनकी रेंज की बात करें तो 200 टाइप्स के ऊपर इनके पास मशीन्स अवेलेबल है। 44 सीरीज ये ऑलरेडी निकाल चुके हैं। पिछले तीन फाइनेंशियल ईयर्स के डेटा के अकॉर्डिंग 7200 मशीन्स इन्होंने सप्लाई करी है 3000 से ऊपर डिफरेंट कस्टमर्स को। India, Europe, North America, Asia के काफी सारी कंट्रीज यहां पे इंक्लूडेड है। नेक्स्ट अगर हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो नाइन्थ ऑफ जैन को, यानी कि नेक्स्ट वीक में इसका आईपीओ ओपन होने वाला है एंड इलेवेंथ ऑफ जैन को यहां पे आईपीओ क्लोज हो जाएगा। एक्सपेक्टेड लिस्टिंग की डेट हो रखी है फोर्टीन्थ या फिर फिफ्टींथ ऑफ जनवरी। रिटेल के लिए वन लॉट होने वाला है 45 शेयर्स का, 14,895 रुपीस का एक लॉट होगा। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में आपको 630 शेयर्स के अप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि 14 लॉट्स का एक बास्केट बन जाएगा। और एचएनआई बिग कैटेगरी में 68 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। किसी भी कैटेगरी में as per my personal expectations एक लॉट या फिर एक बास्केट से ऊपर अप्लाई करने का कोई यूज नहीं होता, क्योंकि यहां पे ओवर सब्सक्रिप्शन के चांसेस बने रहेंगे। 75% QIB, 10% retail and balance 15% होने वाला है एचएनआई कैटेगरी के लिए। Because HNI category के लिए कोटा काफी कम है, एचएनआई स्मॉल कैटेगरी ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं रहेगी। टोटल आईपीओ का साइज है 1000 करोड़ का। अच्छी बात है कि पूरा का पूरा होने वाला है फ्रेश इशू, एग्जिस्टिंग ओनर्स यहां पे माल बेच के नहीं जा रहे। 315 से लेके 331 का प्राइस बैंड है। कट ऑफ प्राइस यूज करना होता है रिटेल में और एचएनआई कैटेगरी में आपको प्राइस टाइप करना पड़ेगा 331 का। फाइनेंशियल्स की बात करें तो काफी इंटरेस्टिंग है। टोटल एसेट्स 2021 से लेकर 2023 के बीच में अच्छे खासे ग्रोथ दिखा है। 1388 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 1700 करोड़ पे पहुंच गए। रेवेन्यू ने भी ग्रोथ अच्छी दिखाई है। 2022 वर्सेस 2023 में रेवेन्यू में आपको 27% की ग्रोथ रेट मिल रही है। 750 करोड़ से 950 करोड़ पे पहुंच गया है। At the same time profit after tax में 131% की आपको इंक्रीज देखने को मिला है। नेगेटिव था 2021 में एंड 2022 में, पर 2023 में 15 करोड़ का प्रॉफिट यहां पे बैक हुआ है।
वैल्यूएशंस ज्यादा होने का कारण आपको फाइनेंशियल्स देख के समझ आ गया होगा, कंपनी लॉस मेकिंग थी और रिसेंटली प्रॉफिट में आई है। जब कंपनी कोई रिसेंटली प्रॉफिट में आती है उस पर यह बैक किया जाता है कि आने वाले समय में इसका प्रॉफिट इंक्रीज होता जाएगा, पर अभी तो कम प्रॉफिट हो रहा है। इवन 2023 6 महीने की बात करें तो सिर्फ साढ़े तीन करोड़ के आसपास का यहाँ पे प्रॉफिट बैक हुआ है, जो एक छोटा फिगर होता है। टोटल बोरोइंग्स 821 करोड़ की है और डेट टू इक्विटी रेशियो 10.17 का है, मतलब कंपनी का लेवरेज ज्यादा है, जो एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। रिजर्व्स एंड सरप्लस सिर्फ 213 करोड़ के है और बोरोइंग से 821 करोड़ की, तो रिजर्व्स के कंपैरिजन में भी बोरोइंग का फिगर हमें एक अच्छा खासा अमाउंट दिखता है। क्योंकि बोरोइंग्स का फिगर बहुत बड़ा है, ऑब्जेक्ट ऑफ इशू में ऑब्वियसली आपका पहला ऑब्जेक्टिव है बोरोइंग्स का रीपेमेंट। सेकंड ऑब्जेक्टिव है बिकॉज इन्हें बोरोइंग की बहुत रिक्वायरमेंट है, मतलब इनके लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स और शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट्स में इनकी कैपिटल की रिक्वायरमेंट है, उसे ये पूरा करेंगे। And finally general corporate purpose. Peer comparison में जाने से पहले अगर मैं यहां पे बात करूं ग्रे मार्केट प्रीमियम की, तो आईपीओ का प्राइस है 331 रुपीस का और gmp चल रहा है 100 रुपीस के आसपास का, यानी कि एक्सपेक्टेशंस है कि रफली 31% के लिस्टिंग गेन्स यहां पे मिल सकते हैं as per grey market premium, only for information purpose. Retail में यहां पे एक्सपेक्टेड है कि एक लॉट मिल जाता है तो 3600 रुपीस का प्रॉफिट होगा और एचएनआई कैटेगरी में 50,000 रुपीस के प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशंस चल रही है ग्रे मार्केट के अकॉर्डिंग। पीयर कंपैरिजन पे जाए तो सबसे पहला पीयर आता है एल्गी इक्विपमेंट्स, मेरा पसंदीदा स्टॉक रहा है रिसेंट पास्ट में, जिसको मैं स्टडी जरूर करता हूं। इसका अगर हम पी रेशियो की बात करें तो 44 का चल रहा है। लक्ष्मी मशीन्स का पी रेशियो चल रहा है 37 का। त्रिवेणी टर्बाइन अगेन एक ऐसा स्टॉक जिसको मुझे स्टडी करना काफी पसंद है, 67 चल रहा है इसका पी रेशियो। टीडी पावर का चल रहा है 46 एंड मैक पावर का चल रहा है 51 के आसपास का। इस कंपनी का पी रेशियो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा चल रहा है, 430 के आसपास का। रिटर्न ऑन इक्विटी है 18.35% की, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 9.50% का। बिकॉज डेट कंपनी के पास बहुत ज्यादा है तो ऑब्वियसली आपका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कम हो जाएगा। Return on net worth again 18.35% की मिल जाएगी। अगर मैं on the face of it इस आईपीओ की बात करूं, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी मेंबरशिप कंसिडर नहीं करी तो सब्सक्राइब के पास में आपको ज्वाइन का बटन मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। इस सैटरडे यानी कि इस वीकेंड पे एक स्पेशल वीडियो मेंबर्स के आने वाला है, जहां पे मार्केट के रिलेटेड काफी सारे इंटरेस्टिंग पॉइंटर्स हम डिस्कस करेंगे। काफी एजुकेशनल वीडियो होने वाला है, तो आप सब्सक्राइब के साथ साथ ज्वाइन बटन को भी कंसिडर कर सकते हो। सब्सक्राइब तो कर ही देना, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर मैं कंक्लूड करूं इस आईपीओ के बारे में, बिकॉज हमारे पास सेम सेगमेंट में काफी सारी कंपनीज अवेलेबल है, तो अगर मैं मेरी स्विंग ट्रेडिंग या लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी की बात करूं तो जब तक ये एक बेस बना के नहीं निकलेगा मैं इसके पीछे भागने की कोशिश नहीं करूंगा। यहां पे आपको कुछ आर्गुमेंट मिल सकते हैं कि कंपनी के जो नए ऑर्डर आ रहे हैं वो काफी एग्रेसिव है, टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट हो रहा है और फ्यूचर के लिए काफी अच्छी हो सकती है, इसलिए अभी से मैं लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर कर दूं। मैं उस कैंप में नहीं होता हूं जो इसे अभी से लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर करेगा। एनी विच वेज आप में से काफी लोग जानते होंगे आईपीओस को मैं पर्सनली कंसिडर करता हूं हमेशा लिस्टिंग इनके पर्सपेक्टिव से, उसी पे मैं इसे फोकस करूंगा।
अब इसमें अप्लाई करना है नहीं करना वो काफी सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा, जिसका सबसे पहला और इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है रिस्पॉन्स कैसा आता है एचएनआई की तरफ से। साथ ही साथ ये भी वॉच आउट करना पड़ेगा कि क्यूआईबी के सेगमेंट में क्या अच्छे नाम यहां पे आ रहे हैं जो पैसा लगाने के लिए रेडी है। इन दो फैक्टर्स के ऊपर मेरा डिसीजन होगा। ब्लाइंडली मैं ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग इस आईपीओ में अप्लाई नहीं करूंगा, बिकॉज कुछ भी कहा जाए फ्यूचर की एक्सपेक्टेशंस के लिए आज के दिन इसका वैल्यूएशंस बहुत हाई है। इसीलिए अगर मैं मेरे नंबर्स की बात करूं तो बहुत सिंपल सा नंबर है। अगर मुझे एचएनआई कैटेगरी में, स्पेशली एचएनआई बिग की कैटेगरी में 3 गुना से ज्यादा सब्सक्रिप्शन होता हुआ मिलेगा और एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में 8 गुना से ऊपर के सब्सक्रिप्शन के फिगर मिलेंगे जो पॉसिबल है, तब मैं इस आईपीओ में कंसिडर करने की बात करूंगा। वरना अगर मुझे काफी कम सब्सक्रिप्शन होता हुआ मिला तो शायद इसे अवॉइड भी करना पड़ जाए। डिटेल का वीडियो आज आपको मिल चुका है जहां पे आपने कंपनी के बारे में सारे पॉइंट्स जान ली हैं। ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो के लिए इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पे जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. Put call ratio 1.06 के आसपास है जो कंफर्टेबल है। General market trend up trend में चल रहा है, बैक ऑफ द माइंड रखिएगा। आज के दिन मार्केट में बैंक निफ्टी ने अपने 20 डे मूविंग एवरेज ईएमए के आसपास से बाउंस बैक किया और निफ्टी ने तो 10 और 20 डे मूविंग एवरेज के बीच से ही बाउंस बैक कर गया, जो एक स्ट्रेंथ का पॉइंट हो रहा है। स्पेशली आज के दिन एक्सपायरी थी, ये एक्सपायरी बेस्ड मूवमेंट भी हो सकता है। एफआईएस और डीआईएस की बात करें तो कल के दिन यानी कि थर्ड ऑफ जैन को दोनों ने माल बेचा था, 1500 करोड़ के आसपास की सेल्स हुई थी। एक दिन के सेल के फिगर से मैं ज्यादा गाइड नहीं होऊंगा। अगर हम मार्केट की बात करें और सबसे पहले निफ्टी को डिस्कस करें तो निफ्टी में हमने बहुत क्लीन बात करी थी कि शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी तभी मिलेगी जब मार्केट के कल के दिन के लो 21,500 कटेगा। आज के दिन नहीं कटा तो शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिली नहीं। देखिए, एक तो होता है हमारा पर्सनल बायस आज के दिन का क्या हो रहा है based on the data and based on complete price action जो मार्केट का चल रहा है। आज के मार्केट का प्राइस एक्शन कल के बेसिस पे एक्सपेक्टेड था कि नेगेटिव हो सकता है, पर वो नेगेटिव करने के लिए हमें शॉर्ट करने के लिए ये लेवल कटना जरूरी था जो नहीं कटा। लॉन्ग करने के लिए हमारा ये लेवल कटना चाहिए था जो भी नहीं कटा। और बीच में हमारी ट्रेड थी बहुत सिंपल सी, जो मैंने आपको कहा था एक छोटी सी ट्रेड यहां पे मिल सकती है पर उसके सक्सेस की प्रोबेबिलिटी कम है और छोटा सा स्टॉप लॉस आपको रखना पड़ेगा। बिना स्टॉप लॉस सेट हुए निफ्टी और बैंक निफ्टी में ये छोटी सी ट्रेड एग्रेसिव ट्रेडर के लिए आज के दिन काम कर गई थी। मार्केट की क्लोजिंग परफेक्ट हुई है। अगर कल पांच पांच मिनट की तीन कैंडल हमें 21,690 के ऊपर की मिल जाती है तो एक लॉन्ग ट्रेड यहां पे इनिशिएट होती है जो हमें इंट्राडे का मोमेंटम दे सकता है। शॉर्ट की बात करें तो ये शॉर्ट का लेवल अब और बढ़ के ऊपर हो जाएगा और रफली ये वाला स्विंग 21,600 के लेवल को नीचे की साइड करता है तो एक छोटे से शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी आती है। अगेन यहां पे एक छोटे से स्टॉप लॉस से काम करना पड़ेगा और शॉर्ट की कंफर्मेशन तभी मिलेगी जब 21,500 लेवल कटेगा, वरना कंफर्मेशन नहीं मिलेगी। कल मैंने आपको तीन कैंडल का वेट करने की क्यों बात करी है, बिकॉज आज तो एक्सपायरी के दिन का मोमेंटम था। कल ऐसा हो सकता है कि एक कैंडल तो ऊपर खुल जाए या बन जाए, पर अगली ही दो या तीसरी कैंडल में मार्केट वापस से रिवर्स करके जो अपना इनिशियल डायरेक्शन बन रहा था अल्ट्रा शॉर्ट टर्म के लिए उसे कंटिन्यू करे। इसलिए आपको दो से तीन कैंडल के कंफर्मेशन का वेट करना जरूरी होता है।
बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में अगेन ये आपको एक इनिशियल ट्रेड मिल चुकी थी और अच्छी ट्रेड मिलेगी इस लेवल के ऊपर जो होता है 48,375 400 का लेवल जैसे ही करता है ऑन पॉजिटिव साइड, यहां पे आपको एक मोमेंटम मिल सकता है जो वापस से इसे 48,650 के लेवल तक ले आ सकता है। इंट्राडे शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बनेगी इस स्विंग लो के नीचे जो होता है 47,830 के आसपास का, इसके नीचे अपॉर्चुनिटी बनती है और अच्छी अपॉर्चुनिटी तो अभी भी बनेगी इसके नीचे जो हो जाता है 47,500। मतलब ओवरऑल माना जाए तो कल के दिन आपको पहली 3-5 मिनट की कैंडल देखनी है। अगर मार्केट गैप अप होता है या फिर फ्लैट ओपन होता है और एक बार ऊपर जाता है और सस्टेन होता है तो पॉजिटिव साइड की इंट्राडे की ट्रेड बन सकती है। पर अगर ये रिवर्स कर रहा है तो रिवर्स की ट्रेड अगर आप कैच करते हो तो यहां पे आपको छोटा सा स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा और रिवर्स का आपको ये मोमेंटम अच्छा मिल सकता है, जहां पे one is to four, one is to five का भी आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कल के दिन बैठ सकता है। ऑल्दो फ्राइडे है पर ध्यान रखिएगा कि अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कल के दिन मिल सकता है। शॉर्ट एग्रेसिव तभी जाएगा, पहला लेवल ये होता है, सेकंड लेवल ये होता है। जैसे ही मार्केट 47,500 और निफ्टी में 21,500 काटता है तो वापस से मार्केट अल्ट्रा शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा सा कंजर्वेटिव चले जाएगा, जिसे बैक ऑफ द माइंड रख लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। एक इंपॉर्टेंट वीडियो एमएसीडी के ऊपर आपको अभी स्क्रीन पे मिल जाएगा, चेकआउट कर लेना। हमारी जो इंडिकेटर्स की सीरीज थी उसके ऑलरेडी आपको 6 वीडियोस मिल चुके हैं। थोड़ा सा हम गैप दे रहे हैं बिकॉज उन 6 वीडियोस को आपको देखने का टाइम मिलना जरूरी है। जैसे आप वो 6 वीडियो कंप्लीट कर लो मुझे कमेंट कर देना। नेक्स्ट सीरीज के फाइनल 3 टू 4 वीडियोस आपको डलने स्टार्ट हो जाएंगे। See you very soon.